राम राम। आज हम श्रीमद् भगवद गीता के अध्याय दो Sankhaya Yogo का श्लोक इकतालीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण, आधे व के साथ य पूरा व्य, व में अ मिक्स करेंगे, व्य व साया, व्यवसाया। फिर मात्रा के अंदर आधा त, उस आधे त को या के साथ करेंगे सायात, म पर ई की मात्रा मिका, व्यवसायात्मिका। भू के बाद में लिखा हुआ उसका मतलब हुआ द आधा और ध से धनुष पूरा, ध पर ई की मात्रा धी, बुद्धि। पहला चरण रिपीट, व्यवसायात्मिका बुद्धि। दूसरा चरण, रे के ह में अ मिक्स करेंगे, रे के ह कुरु, दोनों मात्रा छोटी लंबा नहीं खींचना, कुरु। न के साथ आधा न नन, द न दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे, नन द न। दूसरा चरण फिर से, रे के ह कुरु नंदन। पहला और दूसरा चरण साथ में, व्यवसायात्मिका बुद्धि रे के ह कुरु नंदन। तीसरा चरण, ब में अ मिक्स करना है, बहु शाखा ह्य, ह्य का अर्थ क्या हुआ, ह आधा और ह के अंदर य पूरा, ह्य एच वाई ए, ह्य न पूरी के साथ आधा नन नन, ह्य नन, ता के साथ आधा श ताश, च में अ मिक्स करेंगे, ताश च। तीसरा चरण फिर से, बहुशाखा ह्यनंताश्च। चौथा चरण, बु के साथ आधा द बुद्ध, फिर ध है पूरा, धयो, बुद्धयो। यो के बाद में एस जैसे शेप में अवग्रह है, आपको यो की मात्रा को लंबा खींचते हुए आगे का शब्द पढ़ना है, यो। आधे व के साथ य पूरा व्य, व में अ मिक्स करेंगे, व्य व, बुद्धयो व्यव। साई और फिर नाक के साथ आधा मन नाम, साई नाम। चौथा चरण फिर से, बुद्धयो व्यवसायिनाम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, बहुशाखा ह्यनंताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, व्यवसायात्मिका बुद्धि रेके ह कुरु नंदन बहुशाखा ह्यनंताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम। एक बार फिर से, व्यवसायात्मिका बुद्धि रेकेह कुरु नंदन बहुशाखा ह्यनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम। श्लोक का अर्थ सुनते हैं। इससे पिछले श्लोक उनतालीसवें श्लोक में हमने सुना था कि भगवान ने समबुद्धि को योग, कौन से योग, कर्म योग के द्वारा कैसे प्राप्त किया जा सकता है, उसे वर्णन करने के लिए बताया था कि समबुद्धि को योग में सुनने के लिए कहा था। अब उस समबुद्धि को प्राप्त करने के लिए क्या साधन है, उसको भगवान आज के श्लोक में बताएंगे। हमने समबुद्धि का मतलब भी जाना था श्लोक उनचालीस में कि समबुद्धि का अर्थ होता है कि आप जिस भी कर्तव्य कर्म को कर रहे हो, उस कर्तव्य कर्म को करते हुए आपकी बुद्धि समान है। आपको चाहे जय मिले चाहे पराजय मिले, लाभ मिले चाहे हानि मिले, सुख मिले चाहे दुख मिले, उन सभी भावों को समान मानकर केवल अपने कर्तव्य कर्म में तत्परता से लगे रहना ही समबुद्धि का भाव है। इस समबुद्धि से युक्त होने पर मनुष्य कर्म बंधन से मुक्त हो सकता है और कर्म बंधन से मुक्त होते ही वह जन्म मरण के चक्र से छूट जाता है। अब भगवान इसी कड़ी में किस तरह इस समबुद्धि को प्राप्त किया जाता है उसका साधन बताएंगे। व्यवसायात्मिका, व्यवसायात्मिका यानी निश्चय वाली। अब बुद्धि रेकेह, ये कैसे विभाजित होगा? बुद्धिर, रे में जो र आधा है उसको बुद्धिर बना देंगे, तो बुद्धिर का अर्थ क्या हुआ? बुद्धि के बाद का विसर्ग हटने पर बुद्धिर बना, तो बुद्धि ही यानी बुद्धि, र पर एक की मात्रा तो उससे बन जाएगा एक ह, एक ह से बनेंगे दो शब्द, एका धन इह। एका का अर्थ हुआ एक ही और इह यानी इसके विषय में, किसके विषय में? समबुद्धि की प्राप्ति के विषय में। कुरु नंदन, कुरु के नंदन मतलब कि कुरु वंश में उत्पन्न हुए कौन कौन है? अर्जुन के बारे में यहाँ भगवान संबोधित कर रहे हैं, इसलिए कुरु नंदन यानी अर्जुन को संबोधित करते हुए इस शब्द को प्रयोग करें। बहु शाखा, बहु यानी बहुत, शाखा यानी शाखा, तो यानी बहुत शाखाओं वाली। ह्यनंताश्च, ह्यनंताश्च से कैसे बनेगा? ही धन अनंताश्च, ही यानी ही, ही यानी होती है या ही मतलब जो छोटी ही होती है उसका अर्थ होगा ही, बड़ी ही। आगे अनंताहा, अनंताश्च से दो शब्द बनेंगे, अनंताहा धन च, अनंताहा यानी अनंत च यानी और। आगे क्या है? बुद्धयो व्यवसायी नाम, बुद्धयो यानी बुद्धियां, व्यवसायी नाम, इसमें अवग्रह का अ निकालेंगे तो क्या बन जाएगा? अव्यवसायी नाम, यानी जिनका निश्चय एक नहीं है उन मनुष्यों की।
पूरा अर्थ क्या निकला? हे कुरुनंदन, इसके विषय में मतलब समबुद्धि की प्राप्ति के विषय में निश्चय वाली बुद्धि एक ही होती है। जिनका एक निश्चय नहीं है, ऐसे मनुष्यों की बुद्धियाँ अनंत और बहुत शाखाओं वाली होती है। तो आपको ये चीज़ तो समझ में आ गई कि जिसका एक निश्चय है उसकी बुद्धि केवल एक ही होगी, उसकी कोई शाखाएं में विभाजित नहीं होगी, उसका केवल लक्ष्य एक ही रहेगा। लेकिन जिसकी बुद्धि, जिसका निश्चय एक नहीं है, उसकी बुद्धि अनंत और बहुत शाखाओं वाली होगी। मतलब क्या है इसका, इस अर्थ को थोड़ा सा और समझते हैं। पहला लाइन भगवान ने ये बोली कि जिसकी निश्चय वाली बुद्धि होती है, निश्चय वाली बुद्धि का मतलब हुआ कि मनुष्य शरीर हमें जिसकी प्राप्ति के लिए मिला है वो निश्चय हमारी बुद्धि कर ले कि मुझे केवल और केवल परमात्मा की प्राप्ति ही करनी है। ऐसा जिन मनुष्यों का लक्ष्य होता है उनकी बुद्धि को व्यवसायात्मिका बुद्धि कहते हैं, क्योंकि उसका निश्चय केवल एक ही है और जिसका निश्चय एक रहेगा उसकी बुद्धि भी केवल एक ही रहेगी। वो जो भी कर्तव्य कर्म करेगा उसके पीछे केवल और केवल उसका लक्ष्य परमात्मा की प्राप्ति ही है। वह संसार के सुख भोग व यहाँ के विषय ये सब उसको नहीं चाहिए। यहाँ का मान सम्मान, यहाँ की जीत, ये सब सुख, ये सब का लक्ष्य उसका नहीं है। वह केवल कर्तव्य कर्म परमात्मा की प्राप्ति के लिए कर रहा है, चाहे वह इस संसार का कार्य कर रहा है, चाहे वो गृहस्थी का काम कर रहा है, चाहे वह परमात्मा की प्राप्ति के लिए नाम जप, सुख, नाम जप ये सब साधन कर रहा है, पाठ, कीर्तन, सत्संग, इन सब के पीछे उसका केवल लक्ष्य परमात्मा की प्राप्ति ही है। इसलिए ऐसे निश्चय वाली जिनका एक निश्चय उनकी बुद्धि केवल एक ही होती है। लेकिन जिनका एक निश्चय नहीं है, मतलब जिन्होंने अपना मनुष्य शरीर पाकर यह निश्चय नहीं कर रखा है कि उन्हें परमात्मा की प्राप्ति करनी है, तो उनकी बुद्धि एक ना रहकर अनंत होती है, क्योंकि उनके मन में इस संसार के सुख भोग को लेकर अलग-अलग प्रकार की कामनाएं अलग-अलग समय पर उत्पन्न होती है। जैसे कि अभी हम गृहस्थी में, तो गृहस्थी में इस कार्य को करते हुए हमें उस सामने वाले व्यक्ति से एक तारीफ की गुंजाइश रहती है। हम किसी भी कर्तव्य कर्म को करते हुए हमें उस चीज़ में जीत चाहिए होती है। हमें ये लगता है कि लोग हमें मान सम्मान दें, हमें सुख प्रदान करें, हमें लाभ हो। तो इस तरह से अलग-अलग प्रकार की कामनाएं अलग-अलग समय पर उत्पन्न होती जाती है। उन शाखाओं का किसी भी प्रकार से अंत नहीं होता, क्योंकि संसार के सुख भोग भी अनंत है। तो जब कभी हमें ये चाहिए, कभी हमें ये चाहिए, कभी हमें ये नहीं वो चाहिए, तो इस तरह से अलग-अलग शाखाएं अलग-अलग कामनाओं के अनुसार होती जाती है। तो इसलिए जिसका केवल एक निश्चय है उसकी बुद्धि केवल एक रहेगी, उसका कर्तव्य कर्म केवल और केवल परमात्मा प्राप्ति के लिए ही होगा। वो जो भी काम करेगा उसके पीछे केवल उसकी प्राप्ति, परमात्मा प्राप्ति करने का ही भाव रहेगा। लेकिन जिसकी बुद्धि एक नहीं है, वह इस संसार के सुख भोग को चाहने के कारण उसकी बुद्धि अनंत और बहुत शाखाओं वाली होगी। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।